हेलो दोस्तों, 20 फीट बाई 25 फीट का एक Indian House plan के बारे में डिस्कस करने वाले हैं आज, जो कि स्क्रीन पे देख रहे हैं थ्री बी एच के का प्लान है। ड्राइंग रूम, किचन, टॉयलेट सारा कुछ अच्छे से प्रोवाइड किया गया है, आप देख सकते हैं। तो वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को बता देता हूं कि आप लोगों के साथ मैं column positions, column size, wall size, room size, door and window size, footing size, building costing, हर एक चीज़ ब्रीफली डिस्कस करूंगा। तो वीडियो को एंड तक देखते रहिए फ्रेंड्स। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं प्रणब चौधरी, Civil Pathshala में सभी को स्वागत है। चलिए स्टार्ट कर लेते हैं फ्रेंड्स। सबसे पहले मैं बता दूं कि इसका अगर पीडीएफ प्लान चाहिए, पीडीएफ में चाहिए तो मेरे वेबसाइट पे चले जाइए, वहाँ पे फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं आप। एंड अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस करके रखिए। ओके फ्रेंड्स, तो अभी आप देख रहे हैं स्क्रीन पे ये बिल्डिंग का आउटर लाइन कवर किया हुआ है। अभी हम लोग डोर, विंडोज, वॉल देंगे, देन आप लोगों के साथ एक एक पॉइंट देके डिस्कस करेंगे। ओके फ्रेंड्स, देख सकते हैं फ्रेंड्स आप लोगों के सामने पूरा कंप्लीट ड्राइंग अभी दिखाई दे रहे हैं। तो पहले तो मैं डिस्कस करूंगा कहाँ पे कलम पोजीशंस होने वाला है। तो अगर आप एक civil engineering हो तो आपको ज़रूर पता रहना चाहिए कि कहाँ कहाँ पे कलम पोजीशंस देते हैं। तो इसीलिए मैं देखिए यहाँ पे कलम पोजीशंस आप लोगों को मैं मेंशन कर रहा हूँ कुछ इस तरीके का। यहाँ पे देख सकते हैं डिफरेंट कलर का मैं दे रहा हूँ। देखिए ब्लू कलर का मैं दे रहा हूँ आप लोगों को समझने के लिए। कुछ इस तरीके का कलम पोजीशंस यहाँ पे हम लोग डालेंगे। आ, देख सकते हैं हम लोग कोशिश करेंगे जितना कलम कम दिया जाए, लेकिन आ, और कोई ऑप्शन अगर नहीं रहा तो कलम देना ही पड़ेगा इतना। देखिए यहाँ पे टोटल हम लोग के पास कलम जो होगा one two three four five six seven eight nine eleven ten eleven twelve. Okay, twelve piece कलम हम लोग यहाँ पे डालेंगे। Okay friends, twenty by twenty five feet का है, ट्वेल्व पीस कलम हम लोग डालेंगे। कलम साइज का मैं बात करूँ तो कलम साइज देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे टेन इंची बाई ट्वेल्व इंची का हम लोग कलम साइज प्रोवाइड करेंगे। नॉर्मली हम लोग पाँच सौ स्क्वायर फीट का ये प्लान है, अप्रॉक्स पाँच सौ ही है, पाँच सौ स्क्वायर फीट का है। नॉर्मली नाइन बाई नाइन या टेन इंची बाई टेन इंची देने से इसका ग्राउंड फ्लोर फर्स्ट फ्लोर बन जाएगा, लेकिन मैं टेन इंची बाई ट्वेल्व इंची देने का कारण यही है कि आप इसको थर्ड फ्लोर तक बना सकते हैं फाउंडेशन। ओके, इसके बाद हम लोग चले आते हैं कि वॉल साइज़ कितना होगा। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे 500 स्क्वायर फीट का प्लान है। वॉल साइज़ हम लोग आउटर वॉल दिए हैं सिक्स इंची एंड इनर वॉल जो दिए हैं ये थ्री इंची का प्रोवाइड किए हैं। ओके, थ्री इंची का। अभी आप बोलेंगे थ्री इंची कैसे होता है सर? देखिए थ्री इंची जो वॉल होता है आप ब्रिक को, ब्रिक का नॉर्मली साइज़ कितना है, एक साइड होता है आपका 10 इंची बाई 5 इंची और एक साइड होता है 3 इंची जो हाइट होता है। तो उसको हम लोग हाइट को यूटिलाइज करेंगे यहाँ पे, तो उसी हिसाब से हम लोग 3 इंची यहाँ पे वॉल प्रोवाइड करेंगे, जगह के हिसाब से हम लोग इसको यूटिलाइज करेंगे। ओके, तो मेरे हिसाब से कोई दिक्कत आपको नहीं आएगा, लिंटल वगैरह सब अच्छे से देने से कोई वॉल में कोई दिक्कत आपको नहीं होगा। तो inner wall and outer wall हम लोग को मिल गया, इनर वॉल हो गया सिक्स थ्री इंची एंड आउटर वॉल हो गया 6 इंची। ओके, इसके बाद हम लोग आ जाते हैं रूम साइज पे। ठीक है, तो रूम साइज में जो है मेन एंट्रेंस हम लोग का यहाँ पे होगा। ओके, ये होगा मेन हम लोग का एंट्रेंस। मेन एंट्रेंस में आपको एक डोर दिखेगा। ओके, मेन डोर जो इसको हम बोल सकते हैं, इसको हम डी नाम दिए हैं। यहाँ पे देखिए दो स्टेयर प्रोवाइड किया गया है, जो कि हम लोग प्लिंथ लेवल थोड़ा हाई किए हैं ग्राउंड लेवल से। ओके, 18 इंची हम लोग ग्राउंड लेवल से प्लिंथ लेवल हाई किए हैं। ओके, इसके बाद हम लोग चले आते हैं ड्राइंग एरिया में। ओके, ड्राइंग एरिया जो है यहाँ पे आपको जो जगह मिल रहा है ड्राइंग एरिया 13 फीट 3 इंची। ओके, 13 फीट 3 इंची में आपको लेंथ में मिल रहा है। ओके, एंड विड्थ का बात करें तो 5 फीट 9 इंची, 13 फीट 3 इंची बाई 5 फीट 9 इंची आपको मिल रहा है ड्राइंग एरिया। यहाँ पे आप देख सकते हैं सोफा एंड टीवी प्रोवाइड किया गया है। टू डी इंटीरियर हम लोग कोशिश किए हैं देने का। ओके, यहाँ पे आप देख लीजिए फ्रेंड्स, यहाँ पे विंडो प्रोवाइड किया गया है, यहाँ पे डब्लू प्रोवाइड किया गया है विंडो, एंड यहाँ पे डब्ल्यू वन प्रोवाइड किया गया है। ओके, यहाँ पे वेंटिलेशन भी प्रोवाइड कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे हम डब्ल्यू वन विंडो प्रोवाइड कर रहे हैं। Okay, window size, door size मैं सब कुछ सब कुछ बताऊंगा आपको, तो वीडियो को एंड तक देखते रहिए फ्रेंड्स। देन यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड पे हम लोग का किचन मिल रहा है। देखिए ओपन किचन दिया गया है यहाँ पे। किचन में आने के लिए आपको यहाँ पे एक डोर दिखेगा, देखिए ओपन डोर दिखेगा यहाँ पे, ये डी वन नाम दे रहा है इस डोर का। ओके, एंड यहाँ पे प्रॉपर वेंटिलेशन के लिए यहाँ पे आपको मिलेगा एक डब्लू विंडो। ओके, किचन का जो साइज है फ्रेंड्स 5 फीट 6 इंची आपको मिलेगा लेंथ में। ओके, एंड विड्थ में मिलेगा 7 फीट 3 इंची, 5 फीट 6 इंची बाई 7 फीट 3 इंची आपको किचन साइज मिल रहा है। किचन में देख सकते हैं आपको सिंक एंड बर्नर प्रोवाइड किया गया है सेल्फ देके। ओके, इसके बाद हम लोग आ जाते हैं यहाँ पे, ये टॉयलेट कम बाथ दिया गया है। Okay friends, toilet cum bath है, छोटा सा पोर्शन में दिया गया है। देखिए 6 फीट इसका लेंथ है एंड 3 फीट इसका विड्थ प्रोवाइड किया गया है। प्रॉपर वेंटिलेशन के साथ आपको यहाँ पे डी टू डोर मिलेगा। ओके, देन हम लोग थोड़ा आगे बढ़ जाते हैं। थ्री बी एच के मैं पहले पहले ही बता चुका था, तो फर्स्ट बेडरूम में आ जाते हैं फ्रेंड्स। देखिए यहाँ पे एक बेडरूम मिल रहा है हम लोगों को।
इस बेडरूम में आने के लिए आपको एक डोर दिखेगा जो कि है डी, ठीक है। एक प्रॉपर वेंटिलेशन के लिए यहाँ पे आपको डब्ल्यू टू विंडो देना पड़ेगा। ओके, डब्ल्यू टू विंडो यहाँ पे प्रोवाइड करना पड़ेगा। आप देख सकते हैं बेडरूम का साइज का बात करें तो एट फीट मिलेगा आपको लेंथ में बेडरूम का एंड सेवन फीट नाइन इंची मिलेगा आपको विड्थ में। Okay, eight feet by seven feet nine इंची छोटा सा जगह है, लेकिन आप थ्री बेडरूम मिल रहा है आपको। जगह के हिसाब से एकदम साइज सही है। इसके बाद हम लोग चले आते हैं नेक्स्ट बेडरूम पे। देख लीजिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट बेडरूम का अगर साइज का बात करें तो एट फीट मिलेगा आपको लेंथ में एंड एट फीट सिक्स इंची आपको मिलेगा विड्थ में। ओके, प्रॉपर वेंटिलेशन के लिए यहाँ पे विंडो प्रोवाइड किया गया है डब्ल्यू टू, यहाँ पे भी डब्ल्यू टू विंडो हम लोग प्रोवाइड किए हैं एंड यहाँ पे एक डी डोर प्रोवाइड किया गया है। इसके बाद चले आते हैं थर्ड वाला बेडरूम पे। ओके फ्रेंड्स, थर्ड वाला बेडरूम में आने के लिए आपको डी डोर प्रोवाइड करने का एंड डब्ल्यू टू विंडो यहाँ पे प्रोवाइड किया जाएगा। ओके, बेडरूम का साइज का बात कर लेते हैं तो एट फीट आपको लेंथ में मिल रहा है एंड एट फीट सिक्स इंची आपको विड्थ में मिलेगा। ओके फ्रेंड्स, एंड यहाँ पे देखिए एक लंबा सा पैसेज बन रहा है। इस पैसेज का बात करें तो ढाई फीट, टू फीट सिक्स इंची, टू फीट सिक्स इंची यहाँ पे मिलेगा आपको लेंथ एंड एट फीट नाइन इंची आपको मिलेगा एक विड्थ। ओके, प्रॉपर वेंटिलेशन यहाँ पे दिया गया है, आप यहाँ पे सिंक वगैरह रख सकते हैं, बेसिन वगैरह कर सकते हैं हाथ धोने के लिए। इसके बाद हम लोग आ जाते हैं यहाँ पे। ओके, यहाँ पे क्या है आप देख लीजिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपके पास मिल रहा है स्टीयर, स्टीयर आप पोर्शन है यहाँ पे। ओके, देन लैंडिंग मिल रहा है, देन यहाँ से आप करके हम लोग फर्स्ट फ्लोर में पहुंचेंगे। ओके, यहाँ से जो स्टीयर का लेंथ प्रोवाइड किया गया है देखिए फ्रेंड्स थ्री फीट मिलेगा यहाँ पे, ट्रेड मिलेगा हम लोग को एट इंची। ओके, यहाँ पे जो लैंडिंग का प्रोवाइड किया गया देख सकते हैं यहाँ पे सिक्स फीट आपको लैंडिंग मिलेगा एंड थ्री फीट आपको लैंडिंग का विड्थ मिलेगा। प्रॉपर वेंटिलेशन के लिए यहाँ पे हम लोग प्रोवाइड करेंगे W two window. Okay friends, and, uh, और क्या बचा हुआ है देखिए, ये जो यहाँ से यहाँ तक का जो डिस्टेंस आपको मिलेगा फ्रेंड्स एट फीट फोर इंची मिलेगा। ओके, एट फीट फोर इंची यहाँ पे आपको मिल रहा है। मेरे हिसाब से कोई दिक्कत नहीं है। और साइज़ के बारे, बारे में अगर कुछ दिक्कत रहा तो आप ज़रूर कमेंट कीजिए, मैं आपके कमेंट का वेट करता हूँ कि कब तक कमेंट करेंगे आप लोग। इसके बाद हम लोगों को क्या डिस्कस करेंगे, डोर एंड विंडो साइज़। देखिए फ्रेंड्स, सारे डोर एंड विंडो साइज़ का नाम दिया हुआ है, तो हम लोग पहले डोर देख लेते हैं। डी D one and D two. देखिए फ्रेंड्स, डी जितना सारा डोर देख रहा है ये three feet by seven feet होगा, three feet length seven feet height. Okay, D one जितना सारा डोर देख रहा है ये होगा four feet by seven feet, ठीक है। एंड डी टू जो डोर देख रहे हैं टू ढाई feet by seven feet, two feet six inch by seven feet, ढाई मतलब ढाई फीट जो डी टू डोर है ये ओनली टॉयलेट में दिया गया है। ओके, आप देख सकते हैं, मैच कर लीजिएगा। एंड अभी हम लोग चले आते हैं विंडो एंड वेंटिलेशंस में। First, first of all ventilations provide किया गया है, then W, W one and W two. Ventilation का जो साइज होगा two feet by one feet. W का जो साइज होगा फ्रेंड्स, डब्ल्यू आपको मिल रहा है three feet by four feet, okay, three feet by four feet. And W one जो दिया गया है ये two feet by four feet दिया जाएगा। एंड डब्ल्यू टू जो है four feet by four feet, okay, four feet by four feet W two जो कि रूम में दिया गया है। ओके, तो मेरे हिसाब से कोई दिक्कत नहीं है आपको डोर एंड विंडो साइज में। अभी हम लोग चले आते हैं फुटिंग साइज में। ओके, अभी देखिए फुटिंग क्या होता है, अगर आपको नहीं पता तो ये मैं बता दूं, ये जो कलम है, कलम के नीचे वाला कलम तो होगा मिट्टी के ऊपर वाला पोर्शन, एंड मिट्टी के नीचे वाला जो है सब स्ट्रक्चर उसको हम कहते हैं। तो सब स्ट्रक्चर में फुटिंग रहता है। सपोज आप ये डिज़ाइन देख के आपको पता चलेगा, देखिए कुछ इस तरीके का हम लोग का कटिंग सेक्शन अगर करेंगे तो कुछ इस तरीके का दिखेगा। ये हो गया हम लोग का कलम एंड ये वाला हो गया हम लोग का फुटिंग, ठीक है। ये फुटिंग जो होगा ये five feet by five feet हम लोग प्रोवाइड करेंगे इस वाला बेड, इस वाला पर्टिकुलर ये 500 sqft का ये डिज़ाइन में, ठीक है। Footing five feet by five feet होगा, ठीक है। इसके बाद कलम जो बताया ten feet ten inch by twelve inch, okay, कोई दिक्कत नहीं। इसके बाद हम लोग आ जाते हैं बिल्डिंग कॉस्टिंग में। तो ये जो बिल्डिंग है इसका कॉस्टिंग कितना आएगा, 500 sqft का बिल्डिंग है, 6.5 लैक्स, साढ़े छः लाख में ये बिल्डिंग आप बना सकते हैं विथ कलम एंड आपका ये जितना सारा आप देख रहे हैं यहाँ पे, अ, वाल वगैरह जितना सारा देख रहे हैं, साढ़े छः टू सेवन लैक्स में ये घर बन जाएगा ग्राउंड फ्लोर, ठीक है। मेरे हिसाब से कोई दिक्कत आपको नहीं आ रहा होगा। अगर कुछ दिक्कत आ रहा है तो ज़रूर कमेंट कीजिए, मैं ज़रूर आंसर देने का कोशिश करूँगा। अगर आप मेरे साथ जुड़ना चाहते हैं फेसबुक, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम एंड ट्विटर पर, तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहाँ पर जाके आप जुड़ सकते हैं। एंड इसका पीडीएफ मैं पहले बता चुका हूँ, इसका पीडीएफ मेरा वेबसाइट पे मिल जाएगा civil pathshala डॉट कॉम, वहाँ पे जाके आप फ्रीली डाउनलोड कर सकते हैं फ्रेंड्स। एंड अगर आपको ये प्लान चाहिए, इस प्लान के और भी प्लान चाहिए तो मेरे साथ कांटेक्ट कर सकते हैं, नीचे व्हाट्सअप नंबर दिया हुआ है, उसके लिए मैं जो चार्जेस करता हूँ वो आप पे कर सकते हैं, तो उसी हिसाब से आप मेरे से प्लान बनवा सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही friends, thank you very much.